Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपके अपने इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं class 11th की जो इंग्लिश की आपका आपके ग्रामर एंड जो आपके राइटिंग स्किल्स के टॉपिक्स हैं उनमें से राइटिंग स्किल्स का जो आपका पहला टॉपिक है that is letter to the editor, वो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। और इस वीडियो में इसी टॉपिक का आज मैं प्रॉपर explanation यानी जो प्रॉपर जो आपका पूरा कॉन्सेप्ट है वो सब कुछ मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ। I will try कि सब कुछ शॉर्ट एंड क्रिस्प में आपको समझाऊँ ताकि आपको जल्दी से जल्दी समझ में आ जाए। So let's begin with our writing skills का first topic, letter to the editor. Okay, आज के इस वीडियो में क्या क्या टॉपिक्स हम कवर करने वाले हैं वो हम देख लेते हैं। What is a formal letter. सबसे पहले हम देखेंगे कि formal letter क्या होता है, क्योंकि letter to the editor जो होता है वो एक टाइप ऑफ formal letter है। तो आपको पहले formal letter समझना पड़ेगा कि formal letter यानी औपचारिक पत्र क्या होता है। मार्किंग स्कीम यानी एग्जाम में formal letter कितने मार्क्स का आएगा। Format of a formal letter, formal letter का फॉर्मेट हम समझेंगे क्योंकि letter to the editor में formal letter का ही फॉर्मेट लगता है, तो आपको formal letter का फॉर्मेट आना ज़रूरी है। हु इज़ एन एडिटर, मैं आपको क्लियरली बताऊंगी कि आखिर ये एडिटर होता कौन है। व्हाट आर एडिटोरियल लेटर्स, यानी कि ये जो letter to the editor या जिसको हम एडिटोरियल लेटर्स भी कहते हैं, ये आखिर होते क्या है और इनको लिखने के क्या तरीके होते हैं। और लास्ट में मैं कुछ कराऊंगी आपको अनसॉल्व एग्जाम्पल्स, यानी कुछ एग्जाम्पल्स दूंगी आपको कि इस तरीके के letter to the editor के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। और इस वीडियो के बाद अलग से एक और वीडियो में आपको मैं कराने वाली हूँ सॉल्व्ड एक्सरसाइजेस इसी letter to the editor की, यानी किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं और किस तरीके से फॉर्मेट फॉलो करके हमें उसका पूरा कंटेंट लिखना रहता है। ओके, तो सबसे पहले देखेंगे what is a formal letter. तो formal letter होता क्या है? Formal letters, also called business letters or professional letters, are letters that are written in a strict and specific format. Formal letters are naturally much more formal in style than informal या friendly letters. तो formal letters जिनको हम business letters या जिनको हम professional letters भी कहते हैं, ये वो लेटर यानी ये वो पत्र होते हैं जिनका बहुत स्ट्रिक्ट एंड स्पेसिफिक फॉर्मेट होता है, यानी प्रॉपर आपको इनका फॉर्मेट फॉलो करना पड़ता है कि कहाँ लाइन छोड़नी है, कहाँ सेंडर्स एड्रेस आएगा, कहाँ रिसीवर्स एड्रेस आएगा। ये फॉर्मेट आपको फॉलो करना ज़रूरी है। अगर आपने ये फॉर्मेट फॉलो नहीं किया तो आपके फॉर्मेट के भी मार्क्स कटेंगे और आपका पूरा क्वेश्चन भी गलत होने के चांसेस हैं। फॉर्मल लेटर्स अपनी स्टाइल ऑफ राइटिंग जो होती है ना, इनकी काफ़ी फॉर्मल होती है, यानी इसमें हेलो, हाय, डियर फ्रेंड ये सब आपको नहीं लिखना है क्योंकि ये formal letter है। ये बेसिकली आप अपने बॉस को लिखते हो, अपने स्कूल के अथॉरिटीज़ को लिखते हो, या अगर आपका कोई बिजनेस है और आपको कुछ प्रोडक्ट्स का ऑर्डर करना है तो उसमें आप ये टाइप का formal letter लिखते हो, या आपके प्रोडक्ट में कुछ कंप्लेन आ गई है, या आप इंक्वायरी कर रहे हो कि हमारे प्रोडक्ट या हमारा पार्सल अभी तक कहाँ पहुँचा है, या आप पुलिस को लेटर लिख रहे हो, या कहीं भी अगर आप लिख रहे हो या जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो इन सब में आप formal letter का ही फॉर्मेट लगाते हो। ऑल्सो ये बहुत अलग होते हैं इनफॉर्मल या फ्रेंडली लेटर्स से।
informal letter वो होते हैं, लेटर्स वो होते हैं जो आप यूजुअली अपने फ्रेंड्स को लिखते हो, रिलेटिव्स को। अगर किसी और सिटी में या किसी और कंट्री में आपके पेरेंट्स रहते हैं, वहाँ पे आप उनको लेटर लिख रहे हो, तो ये आपके इनफॉर्मल या फिर फ्रेंडली लेटर्स होते हैं। इसका फॉर्मेट भी अलग होता है और इसका लिखने का स्टाइल भी अलग होता है। लेकिन जो फॉर्मल लेटर्स होते हैं बहुत स्पेसिफिक, बहुत शॉर्ट में आपको लिखना है, कट टू कट पॉइंट की बात करनी है और हेलो हाय हावर ये सब आपको इसमें कुछ भी नहीं लिखना। Okay, formal letters can be written for a number of reasons. अब क्या-क्या रीजंस होते हैं, यानी क्या-क्या केसेस होते हैं जिसमें आप फॉर्मल लेटर्स लिख सकते हो। पहला है to express your concerns while working in a professional setup. अगर आप किसी प्रोफेशनल सेटअप में काम कर रहे हो, यानी कि आप जॉब कर रहे हो या फिर आप कोई बिजनेस कर रहे हो, तो आपको अगर अपने बॉस को, अ, लीव के लिए अप्लाई करना है या किसी दूसरी कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करना है, तो आप फॉर्मल लेटर्स लिखते हो। To provide official information across your work place. आपका वर्क प्लेस यानी आपके काम करने की जगह पर अगर कोई आपको कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन, कोई जानकारी फैलानी है, तो आपको सबको अलग से लेटर भेजना पड़ेगा, तो उसके लिए भी formal letter ही लिखेंगे आप। To order goods, to apply for employment etcetera. अगर आपको गुड्स यानी कि सामान ऑर्डर करने हैं अपने बिजनेस के लिए, तो formal letter का फॉर्मेट लगेगा। टू अप्लाई फॉर एम्प्लॉयमेंट यानी अगर आपको किसी कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करना है, तो उन कंपनी वालों को भी आप formal letter लिखोगे अपने बायोडेटा को अटैच करते हुए कि प्लीज़ मैं इंटरेस्टेड हूँ, आपकी कंपनी में जॉब के लिए एक जगह खाली है तो मैं इंटरेस्टेड हूँ। तो जॉब एप्लीकेशन के भी जो लेटर्स होते हैं वो फॉर्मल लेटर्स के अंदर ही आते हैं। और to the editor of a newspaper addressing the problems faced by various groups of people in different areas, etc. या फिर जब आप किसी न्यूज़पेपर, किसी अखबार के एडिटर को अगर आप लेटर लिखते हो, बताते हो कि भाई किसी ग्रुप ऑफ सोसाइटी यानी समाज में क्या प्रॉब्लम चल रही है, या कोई पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ पीपल कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, या फिर हमारी कॉलोनी में कोई दिक्कत है, कोई ग-, किसी डिफरेंट एरिया में कोई प्रॉब्लम है, तो आप न्यूज़पेपर के एडिटर को आप ये सारे लेटर्स लिखते हो ताकि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। बेसिकली समाज की जो प्रॉब्लम, जो सोसाइटी की प्रॉब्लम्स होती हैं वो एडिटर को लिखी जाती है। अगेन ये भी formal letter का ही इसमें फॉर्मेट लगता है और यही वो है जो आज हम कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। अब देख लेते हैं मार्किंग स्कीम, यानी एग्जाम में कितने मार्क्स का आता है formal letter. तो जो एग्जाम में आपका formal letter आएगा वो हमेशा फाइव मार्क्स का आएगा, जिसमें से टू मार्क्स आपके कंटेंट के रहते हैं, यानी जो main body of the letter होती है, जो मेन आप कंटेंट लिख रहे हो, टू मार्क्स उसके रहते हैं। अगर आपने कंटेंट बिल्कुल एक्यूरेट लिखा है, ऑन टू द पॉइंट लिखा है और आपका कंटेंट बहुत अच्छे से आपने प्रेजेंट किया है, तो टू मार्क्स उसके मिल जाएंगे। उसी फाइव मार्क्स में से जो रिमेन बाकी के टू मार्क्स हैं वो होते हैं एक्सप्रेशन के। अब एक्सप्रेशन का ये मतलब नहीं है कि जो मेरे फेशियल एक्सप्रेशन हैं, नो। एक्सप्रेशन का मतलब होता है कि पूरे लेटर में आपने सही ग्रामर लिखी है, आपने कोई स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करी है और आपने जो लिखा है वो लॉजिकल लिखा है, यानी कि सामने वाला जो आपका लेटर पढ़ रहा है उसके समझ में आ रहा है कि एक्चुअली आपने लिखा क्या है, यानी अंडरस्टैंडेबल कंटेंट आपने लिखा है। अगर ये सब कुछ सही लिखा है तो एक्सप्रेशन के टू मार्क्स आपको मिल जाएंगे। एंड जो रिमेनिंग आपका वन मार्क है वो रहता है फॉर्मेट के लिए, यानी आपने अगर फॉर्मेट, formal letter का जो फॉर्मेट है वो अगर आपने सही लगाया है, यानी पहले अगर सेंडर्स एड्रेस आता है तो सेंडर का एड्रेस ही लगाया है, अगर यहाँ लाइन छूटेगी तो आपने प्रॉपर लाइन छोड़ी है, डेट लिखने का जो प्रॉपर फॉर्मेट होता है आपने वही वही फॉर्मेट फॉलो किया है, फिर प्रॉपर लाइन जहाँ छूटनी है आपने लाइन छोड़ी है, अगर ये सब कुछ आपने फॉर्मेट फॉलो किया है तो आपको फॉर्मेट के वन मार्क मिल जाएंगे। इस तरीके से two plus two plus one करके टोटल फाइव मार्क्स का आपका लेटर होता है। ओके, एंड वर्ड लिमिट क्या होती है लेटर लिखने की, 120 टू 150 वर्ड्स, यानी 120 से 150 शब्दों में आपको अपना लेटर लिख के कंप्लीट करना है, ख़त्म करना है। ओके, तो ये marking scheme and word limit है आपके letter writing या letter to the editor के लिए। ओके, अब बात करते हैं हम format of a formal letter. हम ये formal letter का फॉर्मेट क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि अभी जो हम letter to the editor पढ़ने वाले हैं उसमें formal letter का ही फॉर्मेट लगेगा। मैंने अभी अभी आपको बताया कि अगर आप न्यूज़पेपर के किसी एडिटर को या किसी प्रोफेशनल बंदे को आप अगर लेटर लिख रहे हो तो formal letter का ही फॉर्मेट लगता है। इसको हम हिंदी में औपचारिक पत्र भी कहते हैं। तो इसका देख लेते हैं। सबसे पहले आता है सेंडर्स एड्रेस, यानी जो व्यक्ति लेटर सेंड कर रहा है, किसी को भेज रहा है, उसका एड्रेस, उसके घर का पता या उसके रहने का जो ठिकाने का जो एड्रेस है वो आता है सेंडर्स एड्रेस में। ओके, अगर क्वेश्चन में सेंडर्स एड्रेस गिवन है तो आपको वही एड्रेस लिखना है, अगर कुछ भी नहीं है तो आप अपना लिख दो या फिर कोई भी रैंडम एड्रेस आप लिख सकते हो। उसके बाद एक पूरी लाइन छूटेगी, अगर ये ये है that means यहाँ पे एक लीव अ लाइन, यानी आपको एक लाइन छोड़नी है। फिर आती है डेट, आपको डेट लिखनी है। अगर डेट क्वेश्चन में गिवन है तो वही डेट लिखेंगे और नहीं गिवन है तो आपको उस दिन की डेट लिखनी है, कोई भी रैंडम डेट। डेट लिखने का भी एक प्रॉपर फॉर्मेट होता है। अगर फॉर एग्जांपल मुझे लिखना है नाइनटीन्थ मई 2023, तो डेट पहले आप लिखेंगे नंबर फॉर्म में 19, फिर टी एच लगा देंगे नाइनटीन्थ, फिर कैपिटल में लिखेंगे एम ए वाई मे, फिर लगाएंगे कॉमा और उसके बाद ईयर है 2023। तो ये डेट लिखने का फॉर्मेट है। अगर मुझे लिखना है थर्ड जनवरी 2023 तो कैसे लिखूंगी, three R D January comma 2023। तो ये आपका डेट लिखने का प्रॉपर फॉर्मेट है। अगर सेकेंड अप्रैल है तो मैं लिखूंगी two N D April comma 2023, ओके। तो इसी डेट के फॉर्मेट को आपको फॉलो करना है। अगेन डेट के बाद भी प्रॉपर एक लाइन छूटेगी आपकी, ओके, डेट के बाद भी एक लाइन छूटती है। फिर आता है रिसीवर्स एड्रेस, यानी ये जो पत्र है किसने रिसीव किया, किसके हाथ में जाके ये लेटर पहुंचा, तो उस बंदे का आपको लेटर लिखना, एड्रेस लिखना बहुत ज़रूरी है। तो रिसीवर्स एड्रेस अगर क्वेश्चन में गिवन है तो आप वही लिखेंगे, अदरवाइज आपको अपना खुद का कुछ भी रैंडम एड्रेस बना के लिखना है। फिर छूटेगी आपकी एक लाइन और फिर आता है सब्जेक्ट। आपको प्रॉपर लिखना पड़ेगा, इस तरीके से वर्ड लिखना पड़ेगा, सब्जेक्ट और डैश, यानी इसमें आप लिखेंगे कि एक्चुअली ये किस बारे में लेटर है, वो आपको एक लाइन में लिखना है। यानी जब अगर आपका लेटर किसी के हाथ में पहुंचे तो आप ही पढ़कर एक बार में समझ जाएंगे सब्जेक्ट पढ़ के कि ये लेटर किस बारे में है, किसके बारे में, कंप्लेन के बारे में है, letter to the editor के बारे में है और किस टॉपिक के बारे में, वो आपको एक लाइन में लिखना है, ताकि एटलीस्ट जो आपका लेटर पढ़ रहा है उसको ये सब्जेक्ट पढ़ के समझ में आ जाए कि किस बारे में है पूरा लेटर, उसको कुछ आइडिया मिल जाए, ओके। उसके बाद अगेन छूटेगी एक लाइन। उसके बाद आता है सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन में आप सिंपल लिखेंगे सर या फिर लिखेंगे मैडम, स्लैश लगा के लिख देंगे मैडम। यहाँ पर कोई डियर सर नहीं आएगा, कोई डियर मैम, मैडम, हेलो जी, हाउ आर यू, ये सब कुछ नहीं आएगा। सिंपल सर या मैडम, क्योंकि एक formal letter है। अगेन उसके बाद भी एक लाइन छूटेगी और जैसी ही लाइन छूटेगी आपका main body of the letter start हो जाएगा, मेन जो आपका कंटेंट है, यानी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, तीन पैराग्राफ्स में आपका एक बॉडी ऑफ द लेटर जो है वो आपका डिवाइडेड है। पहला जो आपका पैराग्राफ होगा, ये बॉडी, ये जो कंटेंट होगा, ये तीन पार्ट्स में होगा। जो पहला पैराग्राफ होगा वो प्रॉपर इंट्रोडक्शन होगा। सेकंड पैराग्राफ में आप अपनी मेन प्रॉब्लम बताओगे कि हमारी प्रॉब्लम, दिक्कत, परेशानी क्या है। और थर्ड पैराग्राफ में आप उनको अपनी तरफ से कोई सजेशंस या कोई अगर, आ, आप वो बोल रहे हो कि मुझे उम्मीद है, ये सब आप ऑफर कर रहे हो, सजेशंस ऑफर कर रहे हो कि ये, ये हमारे लिए आप कर सकते हो। एंड लास्ट में आप इस थर्ड पैराग्राफ में ये भी बताओगे होप फॉर स्पीडी रिप्लाई, यानी उम्मीद करते हैं कि आप जल्दी से हमें रिप्लाई कर देंगे, जल्दी हमारा काम हो जाएगा। एंड उसके बाद अगेन छूटेगी एक लाइन और लास्ट में आता है कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, यानी आप एंडिंग करते हो अपने लेटर की। कैसे करते हो आप लिखते हो थैंकिंग यू, योर्स फेथफुली, आपका नाम। अगर आपका नाम ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है, यानी अगर क्वेश्चन में गिवन है कि ये लेटर कौन लिख रहा है, तो उसका नाम ही यहाँ पर आएगा। अगर लेटर मैं लिख रही हूँ तो मैं अपना नाम लिखूंगी, लेकिन अगर लिखने वाले बंदे का नाम क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है कि हाँ ये बंदा है, इसका नाम ही आना चाहिए कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज में, तो थैंकिंग यू, योर्स फेथफुली और किस बंदे का नाम आएगा, उसी का जिसका नाम क्वेश्चन में मेंशन्ड है। नहीं मेंशन्ड है तो अपना नाम लिख दो या कोई भी रैंडम नाम आप लिख सकते हैं। तो ये पूरा फॉर्मेट है formal letter का और यही फॉर्मेट आपको फॉलो करना है letter to the editor के लिए भी, ओके।
Okay, who is an editor. अब बात करते हैं हमारे मेन टॉपिक की कि आखिर एडिटर होता कौन है जिसको हम लेटर लिखते हैं। A person who edits written material for publication, a person in overall charge of the editing and of, often the policy of a newspaper or periodical. एक ऐसा इंसान जो लिखा हुआ मटेरियल किसी पब्लिकेशन यानी न्यूज़पेपर के लिए या मैगजीन के लिए जो एडिट करता है, यानी वो बंदा जो बताएगा कि फ्रंट पेज पे ये वाली न्यूज़ आएगी, ये इमेज नहीं आएगी, इस खबर को हटाओ, इसको लास्ट पेज पे रखो, इतनी इंपॉर्टेंट खबर नहीं है, ये कंटेंट फालतू का है, इसको एडिट कर दो, इसको हटा दो, या इसमें और चीज़ें ऐड होनी है। तो जो भी इंसान न्यूज़पेपर पूरा सेट करता है या पीरियोडिकल यानी कि कोई मैगजीन को सेट करता है, उसे हम कहते हैं एडिटर, क्योंकि वही पूरी सेटिंग करता है कि कौन सी न्यूज़ कहाँ पर आनी है। ओके, ये पूरा ओवरऑल इंचार्ज होता है, इंचार्ज होता है न्यूज़पेपर की एडिटिंग की और पॉलिसीज की। ओके, तो ये होता है एडिटर। ओके, अब बात करते हैं व्हाट आर एडिटोरियल लेटर्स। अब ये एडिटोरियल लेटर्स या letter to the editor होते क्या हैं? तो an editorial letter is a type of formal letter. यही मैंने आपको पहली चीज़ बताई थी कि जो एडिटोरियल लेटर होता है वो एक तरीके का formal letter होता है, यानी औपचारिक पत्र होता है, और इसमें formal letter का ही फॉर्मेट लगता है, जो अभी अभी मैंने आपको पिछली स्लाइड में एक्सप्लेन किया है। A letter to the editor may be written to the editor of a newspaper or a magazine. ये जो letter to the editor है ये किसको लिखा जाता है? ये किसी न्यूज़पेपर या मैगजीन या किसी अखबार की या न्यूज़पेपर या मैगजीन के एडिटर को लिखा जाता है। क्यों लिखा जाता है? ताकि हमारी प्रॉब्लम न्यूज़पेपर में छप जाए और सब दुनिया वालों के सामने ये बात आ जाए कि हमारी क्या प्रॉब्लम है और जल्द से जल्द हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। Okay, then it is written to highlight a social issue और प्रॉब्लम। क्यों लिखा जाता है लेटर एडिटर को, letter to the editor को हम क्यों लिखते हैं? ताकि कोई सोशल इशू यानी हमारे समाज में कोई सोसाइटी में कोई इशू है या कोई प्रॉब्लम है, ताकि वो न्यूज़पेपर में अखबार में हाईलाइट आके दुनिया के सामने आए कि हाँ भाई ये प्रॉब्लम भी है। It can also be written in order to get it published in the said medium. आप इसको किसी भी मीडियम में यानी न्यूज़पेपर में, मैगजीन में, किसी भी मीडियम में आप इसको पब्लिश करा सकते हो, यानी कि प्रिंट करा के दुनिया के नज़रों के सामने पहुंचा सकते हो कि क्या प्रॉब्लम चल रही है। As it is a formal letter, the format has to be followed strictly. Again ये चीज़ मैंने बता दी, क्योंकि formal letter है तो फॉर्मेट को तो आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि वन मार्क आपके फॉर्मेट के भी है मार्किंग स्कीम में, मैंने आपको बताया था। Only formal language can be used, that is abbreviations and slang language should be avoided. अगर formal letter है तो formal language यानी सिंपल एंड पोलाइट लैंग्वेज इसमें यूज होगी, यानी कि एब्रीविएशंस यानी जो शॉर्ट फॉर्म्स होते हैं। अगर कुछ लोग शॉर्ट फॉर्म में लिख देते ना, okay, how are you, how are you, ये जो शॉर्ट फॉर्म्स होते हैं ना, ये तो बिल्कुल भी नहीं लिखे जाएंगे। ना ही कोई स्लैंग लैंग्वेज यानी कोई ख़राब लैंग्वेज, गलत लैंग्वेज या अब्यूजिव लैंग्वेज आप इसमें गलती से भी यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि ये एक formal letter है और आप letter to the editor को, आप एक एडिटर को आप ये लेटर भेज रहे हो, तो ये सब चीज़ें अपनी अवॉइड कर सकते हैं। आपको formal language, simple language, cut to cut point की बात आपको शॉर्ट में लिख के बतानी है। सजेशंस और opinions can be given in public interest. आप इस लेटर में आखिरी वाले पैराग्राफ में, जो बॉडी आपकी, जो बॉडी ऑफ द लेटर आपकी तीन पैराग्राफ्स में होती है, तो जो थर्ड वाला पैराग्राफ है उसमें आप अपने सजेशंस और ओपिनियंस दे सकते हो। यानी आपकी जो भी प्रॉब्लम है उसके लिए क्या सुझाव है आपके, क्या ओपिनियंस, क्या विचार है आपके, वो सब आप दे सकते हो पब्लिक इंटरेस्ट में, यानी कि हमारी जनता के हित के लिए, यानी जनता के लाभ के लिए, जनता के हित के लिए आप अपने सुझाव, सजेशंस, ओपिनियंस, अपने विचार व्यक्त कर सकते हैं, यानी बता सकते हैं। किसमें? लास्ट वाले, थर्ड वाले पैराग्राफ में। ओके, सो इस तरीके से एक, एक एडिटोरियल लेटर एक या फिर letter to the editor लिखा जाता है। ओके, अब यहाँ पे हम बात करते हैं कुछ अनसॉल्व्ड एग्जाम्पल्स की। यहाँ पर कुछ अनसॉल्व्ड एग्जाम्पल्स हैं, यानी मैं आपको एग्जाम्पल्स बताने वाली हूँ कि किस तरीके के लेटर्स जो होते हैं letter to the editor के क्वेश्चंस जो है वो बन के आते हैं। ओके, फर्स्ट देखते हैं shortage and erratic supply of electricity. Electricity यानी कि बिजली। अगर किसी लोकेलिटी या किसी कॉलोनी में बिजली की शॉर्टेज है यानी कमी है, या इराटिक सप्लाई है यानी कि अनियमित सप्लाई है, बिजली कभी आ रही है कभी जा रही है, लोग परेशान हो रहे हैं, तो उस कॉलोनी के लोग क्या करेंगे, उस कॉलोनी के लोग letter to the editor को लिखेंगे, यानी एडिटर को लेटर लिखेंगे कि भाई हमारी कॉलोनी में या हमारे क्षेत्र में, हमारे सोसाइटी में ये प्रॉब्लम है, सोसाइटी में ये प्रॉब्लम है, तो कैसे करें। तो क्वेश्चन देखिए कैसा आएगा एग्जाम में। You are Krishna, a resident of Ambedkar Nagar, Noida. अब पहली लाइन में बता दिया गया कि आप कौन है, आप कृष्णा है, यानी आपका नाम गिवन है क्वेश्चन में ही, तो आप अपना नाम मेंशन नहीं करोगे कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज में, आप कृष्णा लिखोगे, thanking you yours faithfully Krishna. आप एक रेजिडेंट हो यानी रहवासी हो, रहने वाले हो, कहाँ के, अंबेडकर नगर नोएडा के, यानी आपका एड्रेस भी बता दिया गया कि आप नोएडा अंबेडकर नगर में रहते हो, तो आपका सेंडर्स एड्रेस भी क्वेश्चन में गिवन है। And you have been coming across certain headlines in the newspaper on the shortage of electricity, और आप कई दिनों से न्यूज़पेपर में पढ़ रहे हो कि इलेक्ट्रिसिटी की शॉर्टेज बहुत हो रही है, यानी कि बिजली की बहुत कमी हो रही है। You are also facing an erratic supply of electricity in your locality, और आप भी अपनी लोकेलिटी यानी अपने एरिया, अपने क्षेत्र में erratic supply of electricity face कर रहे हो, यानी कि अनियमित इलेक्ट्रिसिटी, यानी कभी बिजली आ रही है कभी जा रही है, परेशानी आप भी फेस कर रहे हो। कौन? कृष्णा फेस कर रहा है। Write a letter to the editor of a local daily regarding your plight and mentioning the inconvenience faced by the residents of the local, locality. तो आपको क्या करना है, लिखा रहेगा write a letter to the editor, यानी आपको न्यूज़पेपर के एडिटर को लेटर लिखना है ऑफ अ लोकल डेली। कौन से न्यूज़पेपर के एडिटर को लिखना है, वो न्यूज़पेपर का नाम नहीं दिया है, बस लिख दिया लोकल डेली। तो आप किसी भी न्यूज़पेपर का नाम आप खुद लिखोगे। कभी-कभी क्वेश्चन में न्यूज़पेपर वालों का नाम भी दिया रहता है, तो वही आपको लिखना पड़ता है रिसीवर्स एड्रेस में। ओके, और आप अपनी प्लाइट यानी अपनी डिफ़िकल्ट सिचुएशन, अपनी परेशानी के बारे में सब मेंशन करोगे कि आपको कितनी इनकन्वीनियंस, कितनी प्रॉब्लम्स, मुश्किलें फेस करनी पड़ रही हैं और आप और जो आपकी लोकेलिटी के सारे रेजिडेंट्स हैं, जो रहवासी हैं, उनको भी कितनी मुश्किलें फेस करनी पड़ रही हैं। तो ये सब कुछ आप उस लेटर में लिखोगे। अब ये सारे अनसॉल्व एग्जाम्पल्स हैं, यानी अभी मैं सिर्फ आपको क्वेश्चंस बता रही हूँ कि किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। मेरे अगले वीडियो में इन क्वेश्चंस के साथ उनके आंसर्स भी मैं आपको बताऊंगी कि प्रॉपर लेटर कैसे लिखा जाएगा। Next question, culture and hospitality of citizens, यानी कि जो कल्चर है, जो हमारे देश के सिटीजन्स नागरिक हैं, उनकी हॉस्पिटैलिटी यानी उनकी आओ भगत के बारे में हम इस क्वेश्चन में पढ़ेंगे। While shopping at a popular fashionable market, you were distressed to see the harassment faced by some foreigners at the hands of self-proclaimed guides, greedy shopkeepers, vendors and even beggars. आप एक पॉपुलर फैशनेबल मार्केट में, एक फेमस मार्केट में आप शॉपिंग कर रहे थे और आप एक चीज़ देखकर बहुत डिस्ट्रेस, बहुत मुश्किल में पड़ गए कि कुछ फॉरेनर्स यानी कुछ बाहर के फॉरेनर्स, कुछ दूसरे देश के लोग आपके देश इंडिया में घूमने आए हैं और वो क्या बेचारे फेस कर रहे हैं, हरासमेंट, यानी उन लोगों को परेशान किया जा रहा है। कौन परेशान कर रहा है उनको? सेल्फ प्रोक्लेम्ड गाइड्स, यानी कुछ गाइड्स हैं जो उनको घुमा रहे हैं और खुद को सेल्फ प्रोक्लेम बता रहे हैं, यानी खुद को उन्होंने खुद ही घोषित कर दिया कि हम गाइड हैं, बल्कि उन्होंने कोई गाइड की पढ़ाई नहीं करी, ना उनको कोई डिग्री मिली हुई है, ना उन, उनको किसी ने परमिशन दी है गाइड बनने की। वो ऐसे ही कोई स्ट्रेंजर्स हैं जो खुद को गाइड बता रहे हैं और इन फॉरेनर से पैसे ऐंठ रहे हैं और उनको परेशान कर रहे हैं। और जो शॉपकीपर्स, जो दुकानदार बैठे हैं उस मार्केट में, वो भी बहुत ग्रीडी हैं, बहुत लालची हैं, उनसे एक्स्ट्रा प्राइस चार्ज कर रहे हैं। जो वेंडर्स, जो आसपास बेचने वाले लोग हैं और जो बेगर्स यानी जो भिखारी भी हैं वहाँ के, वो सब लोग इन फॉरेनर्स को बहुत हरास कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं। Write a letter to the editor Indian Express mentioning that we have forgotten our culture of hospitality and are responsible for spoiling the image of our country. अब लिखा हुआ है क्लियरली कि आपको एडिटर ऑफ अ न्यूज़पेपर को लेटर लिखना है और कौन सा न्यूज़पेपर, इंडियन एक्सप्रेस, और आपको उसमें क्या मेंशन करना है कि हम जो हिंदुस्तानी हैं अपना कल्चर, अपनी संस्कृति सब भूल चुके हैं और हमारी कंट्री की जो इमेज है, जो हमारी कंट्री की जो इमेज है वो हम दूसरे लोग, कंट्री के लोगों के सामने यानी फॉरेनर्स के सामने अपनी इमेज जो है पूरी स्पॉइल कर रहे हैं, ख़राब कर रहे हैं और हॉस्पिटैलिटी वगैरह भूल चुके हैं। तो ये हमको लिखना है letter to the editor को। तो इस तरीके का एक क्वेश्चन भी आ सकता है। और किस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं? Nuisance of polythene litter bags, यानी कि जो न्यूसेंस, जो गंदगी फैली हुई है पॉलीथिन यानी पन्नियों की जो लिटर बैग्स, पन्नियों से भरे जो कचरों के डब, कचरों की पॉलीथिन है जो इधर उधर फैली हुई है, उससे कितना न्यूसेंस, कितनी गंदगी फैल रही है, उस बारे में ये एक letter to the editor है, देखते हैं। You have notice many polythene bags full of litter lying around the road early in the morning. आपने नोटिस किया हुआ है, आपने देखा है कि कई सारे पॉलीथिन के जो बैग्स हैं जिसमें लिटर यानी कि गार्बेज, गंदगी भरी हुई है, वो अर्ली इन द मॉर्निंग, सुबह सुबह आप देखते हो कि इधर उधर रोड पे फैला हुआ है सब। These litter bags cause pollution, और इन कचरों के जो बैग्स हैं, जो कचरों की पन्नियाँ हैं, इससे बहुत पॉल्यूशन यानी कि प्रदूषण फैल रहा है, गंदगी फैल रही है।
You have already written to the concerned authorities about, about it but no action has been taken so far. आपने पहले भी एक बार जो कंसर्न अथॉरिटीज़ हैं, जो साफ सफाई नगर निगम वाले जो है, उनको लिखा हुआ है इस बारे में, लेकिन उन्होंने अभी तक कोई भी एक्शन नहीं लिया, यानी कोई भी सोल्यूशन नहीं आया है आपकी प्रॉब्लम का। Write a letter to the editor of a leading newspaper expressing your views on the nuisance created by plastic bags full of litter. आपको letter to the editor लिखना है एक लीडिंग, एक जाने माने न्यूज़पेपर को। अगेन न्यूज़पेपर का नाम नहीं आया है यहाँ पर, तो आपको अब कोई भी न्यूज़पेपर लिखना है, उसका नाम लिखना है। और आप अपने व्यूज़, अपने विचार व्यक्त कर रहे हैं कि जो प्लास्टिक के बैग्स हैं, यानी जो पॉलीथिन बैग्स हैं जिसमें जो फुल ऑफ लिटर है, यानी जो कचरे से पूरी तरीके से भरे हुए हैं, वो कैसे न्यूसेंस यानी गंदगी फैला रहे हैं हमारी सोसाइटी में। साइन योरसेल्फ एज पारुल या Prem Saxena of B twenty two Lajpat Nagar New Delhi. अब आपका नाम क्वेश्चन में क्लियरली बता दिया गया है। अगर आप लड़की हो तो अपना नाम पारुल सक्सेना लिखना, अगर आप लड़के हो तो अपना नाम प्रेम सक्सेना लिख देना। और जो आपका एड्रेस है, यानी जो सेंडर्स एड्रेस है, वो ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है कि B twenty two Lajpat Nagar New Delhi. तो सेंडर्स एड्रेस यहाँ पे गिवन है और आपका नाम गिवन है जो आ, उसमें आएगा, जो लास्ट का कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज आता है, थैंकिंग यू योर्स फेथफुली। अगर मैं गर्ल हूँ तो मैं अपना नाम लिख दूंगी पारुल सक्सेना। ओके, तो इसलिए एक, एक और ये तरीके का एक letter to the editor है जो एग्जाम में आ सकता है। और देखते हैं किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव अपैथी, अपैथी यानी कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट के, जो ऑफिशियल डिपार्टमेंट के जो हाई लेवल पर लोग होते हैं, वो कभी-कभी अपैथी शो करते हैं, यानी अपने ही काम के तरफ, अपने ही काम के तरफ इंटरेस्ट शो नहीं करते। यानी उनके पास लेटर तो आ जाता है लेकिन वो लेजी है, काम नहीं करना चाहते या काम चोरी करते हैं। अपैथी यानी लैक ऑफ इंटरेस्ट शो करते हैं अपने काम की तरफ। तो आप परेशान होते हो, सोसाइटी के लोग परेशान होते हैं, तो इसके लिए आप letter to the editor लिखते हो। क्वेश्चन देखते हैं। You are Rekha Chauhan of village Jhalawar in Barmer district of Rajasthan. तो नाम आपका बता दिया गया है कि अब रेखा चौहान हो, अब आप लड़का हो कि लड़की हो, नाम आपको रेखा चौहान ही लिखना है। और जो आपका एड्रेस है विलेज झलावर बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान, ये सेंडर्स एड्रेस भी क्वेश्चन में गिवन है। Which is in the grip of severe drought leading to deaths to men and animal animals due to non availability of water, food and fodder. तो ये जो एरिया है, ये एरिया एक बहुत खतरनाक ग्रिप यानी जकड़ में आ गया है ड्रॉट की, यानी सूखा पड़ गया है, वहाँ बारिश नहीं हो रही तो सूखा पड़ गया है, जिसकी वजह से इंसानों की, जानवरों की, सबकी वहाँ पे डेथ यानी मौत हो रही है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे क्या नहीं अवेलेबल है, पानी नहीं अवेलेबल है, और पानी नहीं है तो खाना नहीं बन सकता, तो खाना भी अवेलेबल नहीं है। और फॉडर यानी चारा, जानवरों के लिए चारा, खाना, फार्म एनिमल्स के लिए जो खाना है वो भी वहाँ पे अवेलेबल नहीं है, तो वहाँ बहुत सारी मौतें हो रही हैं, डेथ हो रही है, डेथ्स हो रही हैं। आपको letter to the editor लिखना है किसको, ऑफ द राजस्थान टाइम्स। तो न्यूज़पेपर का नाम आ गया कि राजस्थान टाइम्स जयपुर का जो न्यूज़पेपर है, आपको उसको लेटर लिखना है complaining against administrative apathy and suggesting remedial relief measures. कि आप कंप्लेन कर रहे हो आप उनको कि भाई जो एडमिनिस्ट्रेटिव है, वो अपैथी कर रहे हैं, यानी जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट के लोग हैं वो अपना इंटरेस्ट ही नहीं शो कर रहे हैं, हम लोगों की मदद ही नहीं कर रहे, इंसान जानवर सब मर रहे हैं लेकिन वो लोग मदद करने के लिए कोई सामने ही नहीं आ रहा। और साथ ही साथ थर्ड पैराग्राफ में, बॉडी के थर्ड पैराग्राफ में आप क्या सजेस्ट करोगे, रेमेडियल एंड रिलीफ मेजर्स, यानी कुछ वो तरीके जिससे इनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती हैं। तो कुछ सुझाव, कुछ सजेशंस आप डेफिनेटली आपको देने हैं। तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव अपैथी का एक <clears throat> क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन किस तरीके का आता है, मेनेंस ऑफ स्ट्रे डॉग्स। इस तरीके के क्वेश्चंस कई बार आते हैं। जो स्ट्रे डॉग्स यानी रोड पे घूमने वाले जो डॉगीज होते हैं, जो पालतू नहीं होते, उनका मेनेंस यानी उनका काफ़ी डेंजर, थ्रेट, डर बढ़ गया है सोसाइटी में, क्योंकि वो किसी को भी काट लेते हैं। अब ये स्ट्रे डॉग्स भी हो सकते हैं, स्ट्रे काउज भी हो सकते हैं, सड़क पे घूमने वाली लावारिस जो होती हैं जिनका कोई, अ, देखने करने वाला उनको नहीं होता है, तो उनका मेनेंस यानी उनका डेंजर जब बढ़ जाता है, मेनेंस यानी डेंजर। तो इस तरीके के क्वेश्चंस बहुत आते हैं। क्वेश्चन देखते हैं, you are Arun Anjali of 21 Kailash park New Delhi. तो क्लियरली क्वेश्चन में आपका नाम बता दिया है। अगर आप लड़के हो तो अपना नाम अरुण लिखना, if you are a girl write your name Anjali, और आपका एड्रेस बता दिया गया है यानी senders address 21 Kailash park New Delhi. आपको letter to the editor लिखना है किसको, लोकल न्यूज़पेपर। अगेन न्यूज़पेपर का नाम नहीं दिया है, आप अपने मन से न्यूज़पेपर का नाम लिख सकते हो। About the menace of stray dogs in your colony, किस बारे में आपको लिखना है कि आपकी कॉलोनी में मेनेंस ऑफ स्ट्रे डॉग्स बढ़ गया है, यानी कि जो सड़क पे घूमने वाले जो डॉगीज होते हैं उनका डर, खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, शायद बच्चे डर रहे हैं सब कुछ, तो इनको हटा के आप यहाँ से ले जाओ या कुछ भी जो भी है, इस बारे में आपको letter to the editor लिखना है। ओके, और किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, poor maintenance of public park, जो आपकी कॉलोनी का पब्लिक पार्क है, यानी ये किसी के घर का पार्क नहीं है, पब्लिक पार्क है, यहाँ पर कोई भी आ सकता है, उसका बहुत पुअर मेंटेनेंस है, यानी उसको मेंटेन करने वाला कोई है ही नहीं, देख रेख करने वाला कोई है ही नहीं, बेंचेस टूटी हुई हैं, ये टूटा है वो टूटा है, तो उस पब्लिक पार्क का पुअर मेंटेनेंस है, इसके बारे में आपको लेटर लिखना है। क्वेश्चन देखते हैं, you are Shan of 32 Kailash colony New Delhi. Again आपका नाम क्वेश्चन में दे दिया है कि आप शान हो, डजेंट मैटर लड़का हो या लड़की हो, और सेंडर्स एड्रेस दे दिया है 32 कैलाश कॉलोनी न्यू दिल्ली। आपको letter to the editor लिखना है किसी लोकल न्यूज़पेपर, अगेन न्यूज़पेपर का नाम नहीं दिया है, खुद से न्यूज़पेपर का आपको नाम मेंशन करना है। किस बारे में लिखना है आपको letter, about the misuse and poor maintenance of the public park in your colony. आपकी कॉलोनी में जो पब्लिक पार्क है, यानी कोई भी यहाँ पे कॉलोनी का आदमी आ सकता है, किसी के घर का पार्क नहीं है, यहाँ पर बहुत मिसयूज हो रहा है, यानी इस पार्क का सही इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है और बहुत पुअर मेंटेनेंस है इसका, यानी इसकी साफ सफाई, इसके बेंचेस और जो झूले वूले जो भी सब पार्क में सब टूट गए हैं और गंदगी फैली हुई है पार्क में, तो इस बारे में आपको letter to the editor लिखना है ताकि आपकी प्रॉब्लम जल्द से जल्द सॉल्व हो जाए।
So children, here we come to the end of this session. I hope आपको ये सारे अनसॉल्व क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे। मेरे अगले वीडियो में मैं आपको क्लियरली बताऊंगी, फिर से एक बार रिवाइज करवाऊंगी कि फॉर्मेट क्या होता है formal letter का या letter to the editor, जो जिसमें ऑब्वियसली formal letter का ही फॉर्मेट लगता है, और उसमें यही सारे क्वेश्चंस के सॉल्व सोल्यूशंस भी मैं आपको बताने वाली हूँ। सो स्टे ट्यून्ड, उस वीडियो को देखना मत भूलना, and also do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए bye bye and take care.